जय माता दी दोस्तों, मेरा नाम है दीप्ति और आपका मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ कि आपको कन्या पूजन कैसे करना चाहिए अपने घर पर। जब आप कन्याओं को बुलाएं तो क्या नियम का पालन करें और कन्या पूजन करने से क्या फल प्राप्त होते हैं, तो ये सभी चीज़ें आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे, आपको बताएंगे। पहले भी मैंने आप लोगों के साथ शेयर करी हुई है एक वीडियो जो कि आप लोगों को बहुत पसंद आई थी, तो मैंने आज ये फिर से कुछ नए नियम लेकर आई हूँ, कुछ नए पॉइंट्स लेकर आई हूँ, जिससे कि जब भी आप कन्या पूजन कराएं तो आपको हेल्पफुल रहे। तो चलिए हमारे वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले तो जब नवरात्रि में आप कन्या पूजन कराते हैं तो किस दिन कराना चाहिए, ये सबसे ज़्यादा मन में लोगों के डाउट रहता है। तो देखिए, नौ दिन में से कभी भी, नवरात्रि का मतलब होता है नौ रातें, नवरात्रि नवरात्रि के नौ दिन में से आप कभी भी कन्या पूजन करा सकते हैं। नौ दिन ही बहुत शुभ होते हैं। जिस दिन भी आप कन्या पूजन कराएं उस उस दिन आपको एक दिन पहले कन्याओं के घर जाकर उनको निमंत्रण देना चाहिए। जब आपके घर में वो सुबह सुबह आएँ तो आप उनके सबसे पहले चरण धोएं, गंगा जल, थोड़ा सा पानी और दूध कच्चा एक पात्र, बड़े पात्र में लेकर आप कन्याओं के पैर धुलाएं। पैर धुलाकर फिर साफ कपड़े से पोंछकर फिर उनको टीका लगाएं, चुनरी उड़ाएं और उनको भोजन कराएं। भोजन में आप हलवा पूड़ी खिला सकते हैं। अगर लड़कियां बच्चियां नहीं खाती हैं तो आप बिना प्याज लहसुन की चने और आलू की सब्जी भी बना सकते हैं। उसकी रेसिपी भी आप मेरे चैनल पर देख लीजिएगा, तो आपको बहुत ही आसान तरीके से कैसे बनाना है हमें उसकी रेसिपी आपको मालूम चल जाएगी। फिर आपको भोजन कराना है, आपको ध्यान रखना है कि आपको छोटी से छोटी कन्याएं बुलाना है, बहुत ज़्यादा बड़ी कन्याएं नहीं बुलाना चाहिए। जो बहुत ज़्यादा समझदार हो जाती हैं उनको नहीं बुलाना चाहिए। जो भोली भाली होती हैं, छोटी छोटी सी कन्याएं होती हैं, उनको है बुलाना चाहिए। और जो आप बुला रहे हैं उनको सबसे पहले अपने घर पर बुला रहे हैं, जैसे क्योंकि उस टाइम पे क्या होता है, सब लोग पेट भर कर आती हैं तो उसका कोई फल नहीं मिलता है। अगर आप सबसे पहले अपने घर पे बुलाएंगी, चाहे आपको एक दिन पहले से तैयारी करनी पड़े, आप सबसे पहले अपने घर बुलाकर उनका पूजन कराकर उनको खिला दें। जब वो भूखी होती हैं, जब वो खा लेती हैं तो आपको वो ज़्यादा दुआएं देती हैं। तो सबसे पहले चरण धोकर उनकी वंदन करना है, उनको सत्कार करना है, उनको व्यवस्थित तरीके से व्यवस्थित आसन पर बिठाकर टीका लगाकर महावर लगाकर उनका पूजन करना है, उनको खिलाना है। और जब वो लौट कर जाने लगे तब आप उनके पैर छुइए और उन्हें कुछ उपहार दीजिए। उपहार में क्या देना है वो मैं आपको भी जल्दी बताऊंगी। अब एक मैं बहुत ज़रूरी नियम आपको बताती हूँ कि आपको नौ कन्याओं के साथ साथ आपको एक लांगुर भी बुलाना है। लांगुर का मतलब एक छोटा सा बच्चा लड़का।
इसको बुलाने से जो होगी आपकी कन्याएँ जो आप करनी चाहते हैं, करने चाहते हैं तो वो पूरी कहलाएँगी। बिना लांगुर को बुलाए कन्या पूजन अधूरा होता है, इसीलिए एक लड़के को ज़रूर आप निमंत्रण में बुलाएँ अपने कन्याओं के साथ, और हो सके तो नौ कन्याओं को बुलाएँ। अगर आपको नौ नहीं मिल रही तो आप पाँच भी बुला सकते हैं, और पाँच भी नहीं मिल रही है, एक किसी का कमेंट आया था कि उनके गाँव में पाँच कन्या भी नहीं है, तो आप दो कन्या भी बुला सकते हैं। भगवान माता रानी भाव देखती हैं, आप भाव से अगर एक को भी बुलाएँगे ना तो उन्हीं में वो नौ देवियाँ आ जाती हैं। और आप विश्वास नहीं मानेंगे, अगर आपने माता रानी से बोला कि हमें नवरात्रि के नौ कन्याओं को निमंत्रण करना है, तो आप कहीं से देखिएगा, कहीं ना कहीं से व्यवस्था हो जाती है और वो नौ की नौ कन्याएँ आपके घर में आ जाएँगी, आपको पता भी नहीं चलेगा कहाँ से आ गई हैं। तो देखिए इस तरीके से आप छोटे-छोटे से बैग्स आते हैं गिफ्ट में देने के लिए, पढ़ाई की चीज़ें गिफ्ट में दे सकते हैं। बहुत सारी फैंसी चीज़ें आजकल मार्केट में आ गई हैं, क्योंकि बिना कुछ दिए खाली हाथ बच्चों को नहीं जाने देना चाहिए। और जब वो जा रहे हैं, जब आप उनके हाथों में गिफ्ट्स दे दें, तब आपको एक बार ज़रूर बोलना है कि आप फिर से मेरे घर में ज़रूर आइएगा। वो माता रानी का ही स्वरूप होती हैं वो बच्चियाँ, इसीलिए बहुत अच्छे से सत्कार कीजिए। वो आपको दुआएं देंगी, आप उनसे कहें कि आप वो आपके सिर पर हाथ रखें, आशीर्वाद दें और आप उनके चरण छुइए, आप आशीर्वाद मांगिए, तो आपका घर धन धान से भर जाता है, खुशियों से भर जाता है। कन्या पूजन कराने का सबसे विशेष फल यही होता है कि आपके घर में कोई भी वास्तु दोष होगा उससे मुक्ति मिल जाएगी आपको, और आपके घर में सभी काम बनने लगेंगे, पॉजिटिव एनर्जी आ जाएगी आपके घर में, आध्यात्म से आप जुड़ जाएंगे और बहुत ही अच्छे फल आपको प्राप्त होने लगते हैं फिर। और आपके अगर नौ दिन का व्रत रखा है तो, तो विशेषकर आप ध्यान रखें कि आपको बिना कन्या पूजन के आपके जो व्रत है वो पूरे नहीं होंगे। तो ये देखिए दक्षिणा आप हाथों में जरूर दें, जिससे कि लक्ष्मी की कभी भी कमी नहीं होगी आपके घर में। कुछ एक अनाज उनको जरूर पन्नी में भर के दें, एक पॉलिथीन में भर के दें, जैसे जैसे कि कोई चावल है या फिर दाल है, कुछ भी एक अनाज उनको दें। और कुछ फल, फल ज़रूर देना चाहिए। अनाज और फल देने से ये होता है कि आपका जो जीवन है वो मिठास से भर जाएगा फल देने से, और अनाज देने से आपके घर में कभी भी धन धान की कमी नहीं होगी। तो इस तरीके से पूरी पूजा आपको करनी चाहिए। व्रत नवरात्रि के नौ दिन के बाद नौ दिन में ही आपको ये कन्या पूजन कराना है। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा ज़रूर शेयर कीजिए। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।